हेलो दोस्तों, आज के दिन की आपको हार्दिक शुभकामनाएं। और मैं वीडियो से पहले कहूंगा कि healerbaba.com जो website है हमारी, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप उसको क्लिक करें और आपको शायरियों का भंडार मिलेगा, या आप जो स्क्रीन पर दिया गया healerbaba.com उससे गूगल में भर के भी आप सर्च कर सकते हैं। हम लोग मंच संचालन की बात करते हैं कि प्रस्तुतियों में आपको एंकरिंग कर रहे हैं, आप किसी भी वक्ता को बुलाते हैं, या आपको ऐसा लगता है कि कोई डांस है या कोई प्रस्तुति, कोई गीत है, देशभक्ति गीत है, उसके लिए हम लोग कैसे आमंत्रित करें। सबसे पहले मैं कहूँगा कि आप कोई भी गेस्ट को अगर बुलाते हैं, कोई भी मेहमान को अगर आप बुलाते हैं, तो उसको बुलाने का तरीका सबसे बेस्ट ये होता है कि आप उसका नाम मत बोलिए। जैसे कि एक प्रस्तुति हो चुकी है, कोई भी प्रस्तुति, मान लो डांस की प्रस्तुति हो चुकी है, उसके बाद आपने एक शायरी बोली और आपने कहा कि बहुत ही अच्छा नृत्य था। एक बार फिर से मैं क्लैपिंग चाहूँगा, जोरदार तालियों के साथ इनका स्वागत कीजिए। बहारों की महफिल सुहानी रहेगी, लबों पर खुशियों की कहानी रहेंगी, चमकते रहेंगे ये सितारे यूं ही, अगर आपकी तालियों की मेहरबानी रहेगी। तो एक बार जोरदार तालियों के साथ स्वागत करें। और दोस्तों अब समय आ चुका है, ऐसे बोलिए आप, अब टाइम आ चुका है एक ऐसी पर्सनैलिटी से मिलने का और एक ऐसे व्यक्तित्व के धनी भूति आज हम लोग खुश नसीब हैं कि वो हमारे बीच में आए हैं। और कई लोग अक्सर कहते हैं ना कि जीवन में ऐसे मिलते हैं कि खुशी के फूल उन्हीं के दिलों में खिलते हैं जो आदमी की तरह आदमी से मिलते हैं। ऐसी पर्सनैलिटी कई बार हमारे बीच में होती है और हम उससे कुछ प्रेरणा भी लेते हैं। दिल में दया, आंखों में करुणा और होठों पर मुस्कान, दिल में दया, आंखों में करुणा और होठों पर मुस्कान, मुश्किल है मिल पाना जग में आप जैसा इंसान। तो एक बार जोरदार क्लैपिंग के साथ आप स्वागत कीजिए उस पर्सनैलिटी का। मैं नाम अनाउंस करने जा रहा हूं, मिस्टर आज के हमारे मुख्य अतिथि या विशिष्ट अतिथि या कोई भी और व्यक्ति हो, तो ये जो क्यूरियोसिटी है, आप जो है उस अतिथि के बारे में थोड़ा सा कुछ जान ले तो बेहतर होगा। मैंने देखा है कि कोई भी व्यक्ति आता है तो जो संचालक होता है उसने कहा तो अब मैं चाहूँगा कि हमारे बीच में जो हमारे अतिथि आए हुए हैं वो आएंगे और अपना भाषण देंगे। ऐसा नहीं दोस्तों, अगर आपने उसके दिल में जगह बनानी है, पब्लिक में उसको प्रमोट करना है, तो इस तरह से बोलिए। मान लो कोई विशिष्ट व्यक्ति है, कोई भी व्यक्ति विशिष्ट कार्य करने वाला है, तो आप उसके लिए एक शायरी भी बोल सकते हैं अच्छे से कि फर्ज का एहसास होना चाहिए, कर्म अपने साथ होना चाहिए। फर्ज का एहसास होना चाहिए, कर्म अपने साथ होना चाहिए, कामयाबी चूमेगी हर कदम, विश्वास अपने पास होना चाहिए। तो ऐसे ही विश्वास के धनी, ऐसी ही आस्था के धनी, जिन्होंने अपने विश्वास के बलबूते पर समाज में अपना एक स्थान बनाया है, आज वो पर्सनैलिटी, वो व्यक्तित्व हमारे बीच में मौजूद है। और मैं चाहूँगा, देखिए मैं ये नहीं कहता कि आप बहुत ज़्यादा लंबा कर दीजिए इसको, लेकिन कम से कम 30 सेकंड आप उसके ऊपर लगा सकते हैं। 30 सेकंड मीन कि अगर आपके 5 अतिथि हैं तो आपने 30 सेकंड लगा दिए तो आपके 2.5 मिनट हुए। हाँ, 30 सेकंड को मैनेज करना आपके उसमें आता है कि आपकी काबिलियत है कि उसको कितना सुंदर ढंग से, बिल्कुल एक लय के साथ आप चलते हैं, कोई किसी प्रकार का बुंदलाहट नहीं है और बिल्कुल ज़बरदस्त तरीके से आप बोलते हैं। तो आ रहे हैं मंच पर, इस तरह से आप बोल सकते हैं। और प्रस्तुतियों के लिए खास रूप से आप बोलिए, प्रस्तुति हुई, डांस की हुई, गीत की हुई, कोई भी, तो आपने क्या कहा, बहुत ही अच्छी प्रस्तुति, और इसके बाद आ रहे हैं। नहीं दोस्तों, ऐसा नहीं। आपके पास जो है आप अपनी प्रैक्टिस कीजिए। प्रस्तुति मान लीजिए गीत की हुई और आपने कहा कि क्या गजब की कशिश है आवाज़ में इनके, सुनकर दिल पर से कयामतें गुजरती है। क्या गजब की कशिश है आवाज़ में इनके, सुनकर दिल पर से कयामतें गुजरती है। लगता है इनके जज्बात मोहब्बत से हैं सराबोर, जब गाते हैं तो कायनात से नियामतें बरसती हैं। तो एक बार जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए इस पर्सनैलिटी का, welcome के साथ। ऐसी आवाज़ में मान लो आपको लगा कि कोई कमी भी है, फिर भी आप कहिए और बहुत ही सुंदर प्रयास ऐसा कह सकते हैं। अगर आवाज़ की जगह आपको लगा कि नहीं बहुत अच्छी प्रस्तुति नहीं थी, आपके बहुत ही अच्छा प्रयास, मैं चाहूँगा कि एक बार जोरदार तालियों के साथ इस बच्चे का या इस बेटी का, इस बहन का आप स्वागत कीजिए। और मैं चाहूँगा कि इसी तरह से इस महफिल को जगमग करती हुई अगली प्रस्तुति आ रही है, ऐसा आप जोश भरिए। कोई भी ऐसा पर्टिकुलर आप विशेष रूप से कोई बनी बनाई लकीर मत पकड़िए, अलग अलग उज्जवल, ब्राइट ब्राइट पर्सनैलिटी, ऐसे शब्द बोल सकते हैं। और अभी इस महफिल को अपनी चमत्कारी आवाज से सराबोर करने जा रहे हैं। और अब होगा इस मंच पर एक ऐसा चमत्कार, अब ये मंच चमकेगी और किससे चमकेगी? एक छोटे छोटे बच्चों की इस प्रस्तुति से। मैं नन्हे मुन्ने बच्चों को बुलाना चाहूंगा इस मंच पर, लेकिन ये बच्चे बहुत अच्छी प्रस्तुति करेंगे अगर आप जोरदार तालियों के साथ इनका स्वागत करेंगे। एक बार राउंड ऑफ अप्लॉज जबरदस्त तालियों के साथ। तो इस तरह से वहां पर परफॉर्म कीजिए दोस्तों। और मैं ये नहीं कहता कि तालीम केवल मेरे पास है, ठीक है, मेरे कुछ आइडियाज़ हैं, आप अपने माइंड से भी कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें प्रोड्यूस कर सकते हैं। मैं तो कहूँगा कि आप नकल मत कीजिए, थोड़ी एक बार नकल कीजिए, दो बार कीजिए, तीन बार, उसके बाद आप अपने आप बहुत सारा मैटर आपको अपने माइंड में मिलेगा। लेकिन सर्च कीजिए कि तुमको मिल सकता है मुझसे बेहतर, तो हमको मिल सकता है तुमसे बेहतर, लेकिन तुम और हम अगर मिल जाएं तो कुछ और नहीं हो सकता इससे बेहतर। तो ये सच्चाई है कि हम मिलकर चलते हैं दोस्तों। public speaking tips आपको चाहिए, मंच संचालक आपको बनना है बेहतर, राजनीतिक वक्ता, गांव के मुखिया अगर आप बन चुके हैं, बनना चाहते हैं बेहतर, एक भावपूर्ण ढंग से, एक ऐसे तरीके से पब्लिक स्पीकिंग सीखना चाहते हैं, दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉन्टैक्ट करें दोस्तों। धन्यवाद।